आ, हम लोग शुरुआत कर रहे हैं। कल हमने कॉल के बारे में बात किया, उसका मैंने वीडियो भी अभी अपलोड किया, बट पहले का सेम लेक्चर मैंने ऑलरेडी अपलोड किया था, क्योंकि ये जो सारे लेक्चर होते हैं मैं टाइम एंड टाइम अगेन लेते रहता हूँ लाइव में भी। तो मैंने पहले का सेम लेक्चर अपलोड किया था ऑलरेडी रात को ही, मगर मैंने आ, कल का लेक्चर भी अपलोड कर दिया है। आवाज नहीं आ रहा है? आवाज नहीं आ रहा है मेरा? आवाज आ रहा है होगा, just check out check out check out. आ रही है ना? ओके शिवम जी शायद अभी आता होगा आपको, देख लेना आवाज आ रहा है, ठीक है ना? चलो, तो हम बात करेंगे आज कॉल ऑप्शंस के बारे में। कल हम पुट ऑप्शन के बारे में बात कर रहे थे। तो लेट मी लॉग इन, मैं लॉग इन कर लेता हूँ थोड़ा सा, just give me few seconds. Eight four nine four seven zero. चलो मैंने लॉग इन कर दिया, आवाज आ रहा है आपको? Somehow it's not letting add, इसका मतलब नहीं समझा मुझे। चलो एनीवे, सो मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, म्यूट कर रहा हूँ अभी फिलहाल सबको। ठीक है ठीक है, वो देख लेंगे हम, अलग से देख लेंगे। Now let's come to topic, कोई इशू नहीं, we will see that. ये आप मेरा अपस्टॉक का अकाउंट है, प्रो अकाउंट, तो इसमें आप कर सकते हो। अपस्टॉक प्रो अकाउंट दो सौ तीन सौ रुपये में खुलता है, आप चाहिए तो वो खोल दो, मैं अकाउंट का लिंक भेजा है। तो this is one good trick. आपको प्रो अकाउंट बहुत कॉस्टली पड़ता है, तो अपस्टॉक का ये प्रो अकाउंट है, पहले आप देख लो चाहिए तो आ, कैसा है क्या है। इसमें आप मल्टीपल लिस्ट बना सकते हो। तो अपस्टॉक का ये प्रो अकाउंट जो मैं यूज करता हूँ वो इसमें ट्रेडिंग व्यू इनबिल्ट है, तो इसमें मेरे हिसाब से कोई इंडिकेटर का रिस्ट्रिक्शंस भी नहीं है, ठीक है। तो I use this one anyway. तो हम एसबीआई के बारे में बात कर रहे हैं, तो एसबीआई के बारे में ही बात करते हैं। कल हमने एसबीआई के बारे में बात किया था, कॉल के बारे में बात किया था, कॉल ऑप्शंस के बारे में। तो आज हम पुट ऑप्शंस के बारे में बात करेंगे, same way like call options.
अभी S B I is at six thirty six, ठीक है। तो हम जेसी की स्टोरी कंटिन्यू करेंगे कि जेसी के पास अगर कोई आता है और बोलता है कि मुझे पता है कि मार्केट जनवरी में गिर जाएगा, मार्केट जनवरी में काफी ज्यादा गिर जाएगा और शायद चार सौ रुपये पे पाँच सौ रुपये पे चला जाएगा, तो I am very sure कि मार्केट गिर जाएगा। तो फिर जेसी उसको बोलता था कि ठीक है ना, तू फ्यूचर ले ले, फिर एसबीआई का जो फ्यूचर है वो पंद्रह सौ रुपये का लॉट है, पंद्रह सौ का लॉट है, पंद्रह सौ का फ्यूचर आप शॉर्ट कर सकते हो चाहिए तो, पंद्रह सौ इंटू सिक्स थर्टी सिक्स जो भी है, नाइन लाख रुपीज होता है, मार्जिन यूज करके भी लाख के ऊपर होता है, तो शॉर्ट कर सकते हो। बट ऑब्वियसली उसके पास अगर पैसा नहीं है तो वो बोलेगा कि नहीं मेरे पास इतना पैसा नहीं है। तो फिर जेसी उसको ऑप्शन देता था, पुट ऑप्शन, जैसे हमने कॉल में देखा कि आप एक काम करो कि I will give you in the writing, मैं आपको एक राइटिंग में एक टिकट बना के देता हूं, उसको बोलते हैं पुट। के एक टिकट लिख के देता है जेसी वो बंदे को कि यू हैव सोल्ड, क्योंकि फ्यूचर में सोल्ड कर सकते हो ना, पहले सेल करके बाद में बाय करोगे। You have sold SBI पंद्रह सौ क्वांटिटी एट सिक्स फोर्टी, ये मैं आपको लिख के देता हूं, ठीक है, जेसी बोलता था, ये मैं लिख के देता हूं आपको। अभी इसका एक कॉस्ट होगा, ये लिख के देने का कॉस्ट होगा, तो ये लिख के देने का कॉस्ट होगा सिक्स फोर्टी का पुट, सो जनवरी का, जनवरी तक, जनवरी की बेट लगा रहे हैं ना हम, बीस रुपया पकड़ लेते हैं, बीस रुपया। तो ये टिकट का कॉस्ट होगा ट्वेंटी इंटू पंद्रह सौ। तो उस बंदे को, जेसी को थर्टी थाउजेंड रुपीज देना है, और वो ये बेट ले सकता है कि एसबीआई छह सौ चालीस से गिरेगा, सपोज वो बोल रहा है कि चार सौ पे गिरेगा, उसके हिसाब से चार सौ को गिरेगा, ठीक है ना। तो अगर ये चार सौ को सचमुच गिर गया तो उसको कितना पैसा मिलेगा? इसने छह सौ चालीस पे या चार सौ चालीस पकड़ लेते हैं for calculation purpose, easy easy हो जाएगा। दो सौ रुपया गिरेगा, ठीक है ना, दो सौ रुपया गिरेगा, तो दो सौ रुपया अगर गिरा तो उसको कितना पैसा मिलेगा?
पंद्रह सौ इंटू दो सौ तो तीन लाख रुपया मिलेगा, करेक्ट? तीन लाख रुपया उसको मिलेगा। उसने सेल किया है 640 पे, पहुंच गया 440 पे, तो तीन लाख रुपया मिलेगा इसको। जेसी तीन तीन लाख रुपए दे देगा। और जेसी को उसने कितना दिया है? तीस हजार दिया है। जेसी को कितना दिया है? तीस हजार दिया हुआ है, राइट? तो फिर इसका प्रॉफिट कितना होगा? ये बंदे का प्रॉफिट कितना होगा? ये बंदे का प्रॉफिट होगा दो लाख सत्तर हजार, करेक्ट? तीस हजार का खर्चा किया है, तीन लाख रुपए मिलेगा तो दो लाख सत्तर हजार रुपया उसको मिलेगा। ये अभी अगर किसी को कॉल ही नहीं पता, कल का लेक्चर अटेंड नहीं किया है तो आज का लेक्चर नहीं समझेगा। कल का लेक्चर जिसको समझा है उसको ही आज का लेक्चर समझेगा। It's very simple. नहीं समझा है तो आपको फिर वापस एक बार कल का लेक्चर आज का लेक्चर देख के मंडे को मुझे पूछोगे, I will help you out, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, don't worry about that. But मैं बोल रहा हूँ अगर आपको कल का लेक्चर आप नहीं थे, अचानक आज कॉल के कॉल में नहीं थे में आ गए तो आपको नहीं समझेगा, क्योंकि कल हमने इस पे बहुत टाइम लगाया। तो मुझे लगता है कल जितने लोग थे सारे समझ गए ऑलमोस्ट। तो आपने 640 का पुट लिया है, इसका मतलब आपने 640 पे ये 1500 स्टॉक बेचने का राइट लिया है। अगर ये 440 पे गिर गया तो आपको 200 इंटू पंद्रह सौ, तीन लाख रुपए मिलेगा। और ये टिकट जो आपने खरीदा है जेसी से, इसका आपने तीस हजार रुपया लिया है, तो आपका दो लाख सत्तर हजार का प्रॉफिट होगा। कोई डाउट है किसी को? कोई भी डाउट है तो पूछ लो प्लीज, भले आपको Basic लगे पर पूछ लो। ये पुट ऑप्शन खरीद रहा है वो जेसी से।
सर बीस रुपए का क्या मतलब है? Twenty rupees.
Sorry
आपने बीस इंटू पंद्रह सौ लिखा है, इसका क्या मतलब है?
नहीं, वापस एक बार पूछिए प्रशांत जी, सॉरी मैं आपका आवाज एक बार कट हो गया बीच में।
आपने लिखा सर बीस इंटू पंद्रह सौ, तो ये इसका क्या मतलब है, ये समझ नहीं आया, बीस कहाँ से आया?
बीस इसका प्रीमियम है ना, बीस रुपया टिकट है ना,
अच्छा
बीस रुपए का। जेसी क्या बोल रहा है कि तेरे पास नौ लाख रुपया नहीं है ना, तो नौ लाख रुपया नहीं है तो एक काम कर, मैं तेरे को ये जो टिकट पंद्रह सौ का लॉट तेरे को लेना पड़ेगा, मैं सिर्फ तेरे से बीस रुपया लूंगा, ये प्रीमियम है, ये प्रीमियम है, बीस रुपया प्रीमियम है, तो तीस हजार रुपया तुझे मुझे देना है।
ठीक ठीक है जी।
तीस हजार रुपया में ये सट्टा खेल सकता है तू, तीस हजार रुपए का तीन लाख रुपया कर सकता है तू, अगर तेरे हिसाब से गिर गया दो सौ रुपया मार्केट एसबीआई।
ठीक ठीक है जी, ठीक।
हाँ, अगर कम गिर गया, इतना नहीं गिरा, सपोज ये पांच सौ हो गया,
ठीक।
ठीक है, ये 500 तक गिर गया तो भी कितना मिला उसको, 140, राइट, 140 मिला ना, 140 यानी दो लाख दस हजार रुपया मिल गया। 140 अगर गिरा तो 140 इंटू 1500 तो दो लाख दस हजार उसको मिल जाएगा।
ठीक है भैया, ठीक।
दो लाख दस हजार माइनस तीस हजार, एक लाख अस्सी का फिर भी प्रॉफिट है। तो इसका ब्रेक इवन कितना है, ये 640 पकड़ रहे हैं हम, इसका ब्रेक इवन कितना है, कल का फॉर्मूला क्या था कॉल के लिए, break even equal to strike price plus premium. तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या होगा, break even equal to strike price minus premium. तो 640 आपका स्ट्राइक प्राइस है, 640 का आपका स्ट्राइक प्राइस है, राइट, ये आपका स्ट्राइक प्राइस था, ये आपका स्ट्राइक प्राइस है 640। 640 से 20 नीचे यानी 620 आपका हो जाएगा ब्रेक इवन। अगर मार्केट 620 पे बंद हुआ, चलो इसने ये खरीद लिया, ये बंदे ने ये टिकट खरीद लिया 30,000 में और मार्केट 620 पे बंद हुआ तो क्या होगा, उसको 30,000 रुपये मिलेगा, सही है ना। उसने 30,000 रुपये दाव पे लगाया था, उसको 30,000 रुपये मिल गया तो ब्रेक इवन हो गया। 600 पे बंद हुआ तो क्या होगा, कोई भी मुझे बताओ 600 पे बंद हुआ तो क्या होगा। प्रीमियम ऑटोमेटिकली डिसाइड होता है अनुष्का जी, प्रीमियम ऑटोमेटिकली डिसाइड होता है, उसके लिए बहुत सारे फैक्टर होते हैं, उसके लिए मैथमेटिकल मॉडल्स होते हैं, सॉफ्टवेयर्स होते हैं, तो वो सर्वर के एंड पे यानी जो, अ, एनएससी बीएससी जो होता है ना वर्ल्ड वाइड, वो फॉर्मूलेज होते हैं, उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली डिसाइड होता है। उसमें बहुत सारे फैक्टर होते हैं कि, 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 कि एक्सपायरी को कितना टाइम बाकी है, अ, मार्केट की वॉलेटिलिटी कितनी है, वो मार्केट अभी कितना ज्यादा दूर है, कितना पास है वो स्ट्राइक प्राइस से, काफी चीजें हैं उसके अंदर। यस, 40 पॉइंट मिलेगा, इसका मतलब 60,000 रुपए मिलेगा शिवम जी, तो प्रॉफिट कितना हुआ, you are right Shivam ji, you are right, 40 point मिलेगा, इसका मतलब 60,000 रुपए मिलेगा, you are right. So profit कितना हुआ, 30,000 प्रॉफिट हुआ। टाइम डीके, वो बोला ना मैंने कितना टाइम बचा है वो हिसाब से टाइम डीके, यू आर राइट, तो 30,000 प्रॉफिट होगा, करेक्ट है।
तीस हजार का प्रॉफिट।
600 पे गया तो 30,000 प्रॉफिट होगा, राइट। अभी मैं पूछता हूं आपको 540, अभी बताओ 540 पे क्या होगा।
पाँच सौ चालीस पे क्या होगा? You are right Anushka ji, thirty thousand था। Krishna ji you are right, thirty thousand था। पाँच सौ चालीस पे क्या होगा? छह सौ चालीस पे मैंने बेचा, पाँच सौ चालीस को खरीदा तो मुझे सौ रुपया मिला। सौ रुपया इंटू पंद्रह सौ, करेक्ट है? मुझे पंद्रह सौ इंटू सौ का प्रॉफिट होगा, सो एक लाख पचास हजार रुपया मुझे मिलेगा जेसी से। और मैंने कितना दिया उसको? मैंने तीस हजार दिया है, तो मुझे एक लाख बीस हजार का प्रॉफिट हो गया। नेट प्रॉफिट one point two two होगा ना? नेट प्रॉफिट कितना होगा मुझे? करेक्ट, सही है, सही है ना? अभी ये हो गया एटीएम, एटीएम पुट, क्योंकि अभी price at the money, price जहाँ पे है वही का ले रहे हो आप, एट द Money, क्योंकि आप गिरने वाले की, गिरने वाले प्राइस की बात कर रहे हो ना, गिरने वाले मार्केट की बात कर रहे हो, पुट ले रहे हो, इसका मतलब आप मार्केट गिरेगा ये अंदाज से आप काम कर रहे हो ना, your direction is downwards. Put ले रहे हो तो your direction is downward, तो ये एट द Money है। यहाँ तक पहुँचा नहीं, इसका मतलब ये नीचे का आउट ऑफ द Money हो जाएगा, ऊपर का इन द Money हो जाएगा। तो सपोज किसी के पास, अभी ये जो बंदा है इसका कोई दोस्त है, उसके पास तीस हजार रुपया नहीं है, पर उसको लग रहा है कि मार्केट जाएगा चार सौ, चार सौ चालीस पे, उसका मानना है कि मार्केट जरूर जाएगा चार सौ चालीस पे, पर उसके पास तीस हजार रुपया नहीं है, तो क्या करेगा? तीस हजार रुपया नहीं है उसके पास, तो जस्सी क्या बोलेगा, एक काम करना, चार सौ चालीस पे जाएगा तुझे श्योर है ना, तो तू एक काम कर, तुझे मैं पाँच सौ चालीस का पुट देता हूं, तुझे मैं पाँच सौ चालीस का पुट देता हूं जनवरी का, ये तो यहाँ पे दिखेगा भी नहीं, चलो छह सौ का पकड़ लेते हैं, छह सौ का पकड़ लेते हैं। हम्म, तुझे मैं छह सौ का पुट देता हूँ, उतना पैसा नहीं है ना तेरे पास, तो तुझे मैं छह सौ रुपए का पुट देता हूँ, ये सस्ता पड़ेगा तुझे। तो मैं लिख के देता हूँ कि तूने एसबीआई पंद्रह सौ क्वांटिटी छह सौ में बेचा, अभी छह सौ चालीस पे, पर तूने छह सौ में बेचा, और इसका तुझे देना पड़ेगा मुझे छह रुपया बस, पंद्रह सौ इंटू छह, नौ हजार में तेरे को आ जाएगा।
छह रुपया प्रीमियम देना पड़ेगा तुझे। तो नौ हजार का टिकट मेरे से ले ले, मैं तुझे लिख के देता हूँ, ठीक है, जितना नीचे जाएगा तेरा फायदा। अभी अगर 440 हो गया तो उसको कितना मिलने वाला है, 140 पॉइंट मिलने वाला है ना, 140 पॉइंट मिलने वाला है। सो 140 इंटू 1500, दो लाख दस हजार रुपया उसको मिलने वाला है, माइनस नौ हजार, दो लाख दस हजार माइनस नौ हजार, तो दो लाख एक हजार प्रॉफिट। हाँ, जीरो टू हीरो ऐसे ही होता है, तो हीरो टू जीरो होता है, जीरो टू हीरो नहीं होता है कोई। दो लाख दस, दो लाख दस हजार उसको मिल रहा है, उसने नौ हजार रुपया इन्वेस्ट किया है, तो इसका नेट प्रॉफिट कितना होगा? दो लाख एक हजार। ठीक है, क्लैरिटी आ गई कुछ? दो लाख एक हजार उसका प्रॉफिट होगा। अभी ये बंदे का ब्रेक इवन कितना है बताओ मुझे, ये बंदे का ब्रेक इवन कितना है बताओ, जो 600 में ले रहा है इसका ब्रेक इवन कितना है? ब्रेक इवन कितना है बताओ, गलत हुआ तो गलत हुआ।
Five ninety four.
Yes, perfect perfect, Harshal ji या जो भी और कोई बोला, छह रुपया ना, उस, उसने जितना प्रीमियम दिया उतना माइनस करना है, बाकी क्या कर, फाइव नाइनटी फोर हो जाएगा, ये इसका ब्रेक इवन हो जाएगा। क्योंकि जैसे ही छह पॉइंट अगर ये फाइव नाइनटी फोर पे बंद हो गया तो उसको नौ हजार रुपये मिलेगा, और इसने नौ हजार रुपये लगाया हुआ है तो उसका वापस मिलेगा पैसा, उसको फाइव नाइनटी फोर उसका ब्रेक इवन हो गया। पर अगर ऊपर गया तो, अगर सात हजार में गया तो क्या होगा, सात सौ पे, सात सौ पे गया तो क्या होगा? Yes, strike price minus premium. सात सौ पे गया तो क्या होगा? जीरो होगा। तो लॉस कितना हुआ? नौ हजार का लॉस होगा, नौ हजार का लॉस होगा। ऊपर कहां पे भी जाने दो, ऊपर कहां पे भी जाने दो, आपको नौ हजार का ही लॉस होगा। You are right. चलो और एक लास्ट बताओ, five ninety, five ninety eight पे बंद हुआ, अभी बताओ लास्ट है, फाइव नाइनटी एट पे बंद हुआ, अभी कितना प्रॉफिट कितना लॉस हुआ बताओ। पहले तो कितना पैसा मिला बताओ।
दो रुपये नीचे बंद हुआ, कितना पैसा मिला? 600 का 600 का स्ट्राइक प्राइस लिया है, 598 पे बंद हुआ है, कितना पैसा मिला? तीन हजार।
सर।
परफेक्ट हर्षल जी, पंद्रह सौ इंटू दो, तीन हजार रुपये मिला। और नौ हजार रुपये अब गया तो छह हजार रुपये लॉस हो गया ना। क्लियर है? किसी को डाउट है? परफेक्ट मुकेश जी, हर्षल जी, राम जी, दीक्षित जी, अनुष्का जी, ऑल राइट, ओके। तो ये जो स्ट्राइक है ये आउट ऑफ द Money हो गया ना। आउट ऑफ द Money क्यों हो गया? क्योंकि अभी तक गिरा नहीं है ना, out of the money put हो गया ये, क्योंकि ये गिरा नहीं है ना अभी। वैसे ही कोई बंदा रहेगा जो बोलता है कि मैं इस फ्यूचर चार्ट प्राइस और स्टॉक पर अलग होता है, हाँ अलग होता है। तो एटीएम कैसे माने? स्पॉट, स्पॉट, स्पॉट के ऊपर से एटीएम होता है, ऑब्वियसली स्पॉट के ऊपर ना, spot is the real price ना, spot is always the real price, तो स्पॉट के ऊपर ही एटीएम होता है ना, फ्यूचर के ऊपर नहीं होता है, क्योंकि स्पॉट एक ही होता है। इसका रीजन क्या है? वेरी नाइस क्वेश्चन यस्मिन जी। इसका रीजन क्या है कि स्पॉट एक ही है, फ्यूचर आपको तीन होंगे। जैसे स्टेट बैंक का आप यहाँ पे देखो, it's very nice question. State bank का अगर आप देखो तो यहाँ पे फ्यूचर भी अलग-अलग होंगे। दिसंबर का फ्यूचर होगा, जनवरी का फ्यूचर होगा, फरवरी का फ्यूचर होगा, तीनों के प्राइस अलग होंगे, फ्यूचर अलग-अलग होंगे, स्पॉट एक ही होगा ना, तो इसके लिए स्पॉट के ऊपर होता है एटीएम, ठीक है ना। चलो, तो ये आउट ऑफ द Money हो गया। वैसे ही कोई बंदा है जो सोच रहा है कि मैं 700 का प्रीमियम ले बेचूँगा, यानी 700 का पुट लूँगा, वो भी पॉसिबल है, क्योंकि उसको ब्रेक इवन ऊपर लेके आना है, उसको गारंटी है कि मार्केट ऊपर जाएगा ही नहीं, तो वो 700 का प्रीमियम ले रहा है। तो 700 का कितना है? 700 का है नहीं यहाँ पे, चलो 680 का, 680 का पुट 47 रुपीज है, 680 का पुट 47 रुपीज है। तो वो बंदा 47 इंटू 1500 इधर लिखता हूँ मैं, you have sold at 680, सो पंद्रह सौ into forty seven, so forty seven hundred और तेईस सौ, तेईस सौ, सॉरी फोर्टी सेवन थाउजेंड और तेईस हजार, सो सत्तर हजार, सत्तर हजार और सत्तर बहत्तर हजार जो भी हो जाएगा, ओके, उतना ये कैलकुलेशन आएगा। सत्तर हजार बहत्तर हजार जो भी अप्रोक्सीमेटली डाल रहा हूं मैं यहाँ पे, इतना पैसा वो इन्वेस्ट करेगा। सत्तर हजार पकड़ लेते हैं अभी अप्रोक्सीमेटली, हम सत्तर हजार रुपये डाल देगा, कैलकुलेशन के लिए हमें लगेगा ना इसके लिए, ठीक है। सत्तर हजार पांच सौ, you are right, सत्तर हजार पांच सौ, सत्तर हजार पांच सौ रुपया यहाँ पे एग्जैक्ट लिख देते हैं, चलो सत्तर हजार पांच सौ रुपया यहाँ पे वो इन्वेस्ट करेगा। ओके, अभी इसका ब्रेक इवन बताओ मुझे, इसका ब्रेक इवन बताओ। ये इन द Money है, इन द Money पुट है, इसका ब्रेक इवन बताओ। छह सौ छह सौ अस्सी माइनस फोर्टी सेवन, छह सौ अस्सी minus forty seven, right Harshal ji, छह सौ अस्सी माइनस फोर्टी सेवन आएगा ना, समझ रहे हो ना, सिक्स थर्टी थ्री आएगा ना, सिक्स थर्टी थ्री आएगा ना, करेक्ट, सिक्स थर्टी थ्री आएगा, यू आर राइट। क्योंकि अगर ये 47 पॉइंट उसने दिया है ना, अगर 47 पॉइंट नीचे क्लोज हो गया तो उसका पैसा वापस मिल गया उसको, राइट। अगर वो सपोज उसको 600 पे बंद हुआ तो क्या होगा, 600 पे बंद हुआ तो क्या होगा, 600 पे अगर बंद हुआ तो उसको आस-, 80 पॉइंट मिलेगा, 80 इंटू पंद्रह सौ, सो मेरे हिसाब से एक लाख बीस हजार रुपया मिलेगा। एक लाख बीस हजार माइनस सत्तर हजार पांच सौ, तो forty nine thousand five hundred मिलेगा उसको। एक लाख बीस हजार माइनस सत्तर हजार पांच सौ, तो forty nine thousand five hundred का प्रॉफिट होगा उसको। सही है, करेक्ट है। तो ये हो गया इन द Money.
तो ये आपकी Basic ऑप्शंस की थियरी हो गई कि अगर आप एक कोई मार्केट है, ठीक है, ये मार्केट है, ये मार्केट अगर आपको लग रहा है कि ऊपर जाएगा तो आप कॉल खरीद सकते हो, अगर आपको नीचे जाएगा तो आपको कॉल बाय, हम बायर की तरह से देख रहे हैं अभी, बायर के एंगल से देख रहे हैं, पहले सेलर के एंगल से नहीं देख रहे। कॉल बाय करोगे, अगर आपको लग रहा है नीचे जाएगा तो आप पुट बाय करोगे, ऊपर जाएगा अगर आपका ये व्यू है तो आप कॉल बाय करोगे, नीचे जाएगा आपका व्यू है तो पुट बाय करोगे। अब कब करोगे, कैसे करोगे, क्यों करोगे, क्या देख के करोगे, कौन सा स्ट्राइक प्राइस यूज करोगे, इन द Money लोगे या एट द Money लोगे या आउट ऑफ द Money लोगे, ये सारा कुछ हम ट्रेडिंग सिस्टम में सीखेंगे। उससे पहले ये भी सीखेंगे कि प्रीमियम जो होता है, प्रीमियम जो होता है वो प्रीमियम जो आप देख रहे हो यहाँ पे अलग-अलग प्रीमियम जो देख रहे हो, ये कॉल साइड है, ये पुट साइड है, ठीक है, और ये प्रीमियम है, जो एलटीपी जो है प्रीमियम है। तो अभी मार्केट 640 के आसपास है, 636। तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे उसका जो प्रीमियम है, ये आप दिसंबर की बात कर रहे हैं, अभी दिसंबर की बात कर रहे हैं। तो जैसे जैसे आप इन द Money जाओगे, इन द Money जाओगे तो प्रीमियम बढ़ते जाएगा, out of the Money premium घटते जाएगा। पुट में भी वैसे ही होगा, पुट में भी आउट ऑफ द Money जाओगे तो प्रीमियम घटते जाएगा, इन द Money जाओगे तो प्रीमियम बढ़ते जाएगा। तो ये हम प्रीमियम किस किस चीज पे डिपेंडेंट होता है और प्रीमियम का इंपॉर्टेंस क्या है, प्रीमियम का यूज कैसे करना है, कौन से प्रीमियम का स्ट्राइक प्राइस आप यूज करोगे, वो सारा चीज हम धीरे-धीरे सीखेंगे। बेसिकली प्रीमियम इज कि स्ट्राइक प्राइस कौन सा है, स्ट्राइक प्राइस कौन सा है, प्रीमियम इज डिपेंडेंट ऑन कि स्ट्राइक प्राइस कौन सा है, एक्सपायरी कितना दूर है, डिस्टेंस टू एक्सपायरी, एक्सपायरी को कितना टाइम चालू है, स्ट्राइक प्राइस कौन सा है related to distance from current price. ये मैं सारा सिखाऊँगा आपको कि आपने कौन सा स्ट्राइक प्राइस लिया और करंटली प्राइस कहाँ पे है, टाइम कितना है। यू कैन से डिस्टेंस के बदले में आई कैन से प्रोबेबली कि time for expiry, how much time left for expiry.
और तीसरा मार्केट में वोलेटिलिटी कितना है, जिसको हम इंडिया विक्स भी कहते हैं। ओके, ये सभी फैक्टर के ऊपर से प्रीमियम डिसाइड होता है। या थैंक यू मुनीष जी। ये तीनों फैक्टर के हिसाब से आपका प्रीमियम डिसाइड होता है। तो ये थोड़ा डिटेल में हम, मैं I will give you one cricket का एग्जांपल कि क्रिकेट में बेटिंग किस तरह से होता है। बेटिंग में आपको पता है ना कि बेटिंग जब आप करते हो, अभी इंडिया में तो लीगल नहीं है, बट फिर भी आज बहुत ऐप आए, लोग बेटिंग करते हैं। तो उसमें आपको जैसे मैच चालू होता है पचास ओवर का, और एक, एक दो सौ पचास का टारगेट है इंडिया के लिए, पैंतीस ओवर में डेढ़ सौ हुआ है, तो अभी कितना ओवर बाकी है, इंडिया का स्कोर कितना है, आप इंडिया का दो सौ होगा ये बेट लगा रहे हो, दो सौ पचास होगा ये बेट लगा रहे हो, आप क्या बेट लगा रहे हो, कितने ओवर में होगा ये बेट लगा रहे हो, ये सारे चीजों के ऊपर से वो जो पंटर होता है आपसे पैसा माँगता है। कोई चीज होने की प्रोबेबिलिटी जितनी हाई होगी उतना वो ज्यादा पैसा मांगेगा। जैसे आप बोलोगे कि अगले ओवर में छह बॉल पे छह सिक्स, तो वो बोलेगा कि दस रुपया लगाओ और दस लाख लेके जाओ, कि उसको पता है ना कि ये तो होने वाला है नहीं। अगर आप बोलोगे अगले ओवर में दस, ये एग्जांपल दे रहा हूँ कि अगले ओवर में दस, छह बॉल में छह सिक्स और कोई मिडिल ओवर चल रहा है, तो वो तो बोलेगा द-, आप सौ रुपया लगाओ दस लाख रुपए लेके जाओ, क्योंकि उसको पता है कि हजारों पागल लोग सौ रुपया दे देंगे, उसको तो देना नहीं है पैसा। तो प्रोबेबिलिटी के हिसाब से वो बेटिंग का जो अमाउंट है वो डिसाइड होता है। वैसे ही यहाँ पे जो अमाउंट डिसाइड होता है that is depending again on probability कि मार्केट की वोलेटिलिटी कितनी है, टाइम कितना बचा है। आपका स्ट्राइक प्राइस सपोज आपने निफ्टी लिया है, निफ्टी इक्कीस हजार पे है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कॉल का एक जस्ट, क्योंकि आज हम ज्यादा कुछ नहीं लेंगे, ये अगले लेक्चर में होगा। इक्कीस हजार में आपका निफ्टी है यहाँ पे, और आपने कॉल लिया इक्कीस हजार पांच सौ का। मैं ये थोड़ा सा, आ, क्लीन कर देता हूँ so that you understand this. इक्कीस हजार में निफ्टी है, ठीक है, आपने इक्कीस हजार पांच सौ का कॉल लिया क्योंकि आपको लगता है निफ्टी इक्कीस हजार पांच सौ को जाएगा, ठीक है। तो अभी इसमें एक एक्सपायरी रहेगी आपकी अट्ठाईस, अट्ठाईस, क्योंकि ऑप्शन में अलग-अलग एक्सपायरी रहती है, अट्ठाईस दिसंबर, दूसरी रहेगी चार जैन, वीकली एक्सपायरी रहती है। उसके बाद में रहेगी ग्यारह जैन। तो अभी पहली चीज है कि इसके लिए पांच दिन बचे, इसके लिए बारह दिन बचे और उसके लिए उन्नीस दिन बचे। तो वो हिसाब से पहले तो इसका जो प्रीमियम रहेगा ये फैक्टर में इसका प्रीमियम थोड़ा सा कम रहेगा, टाइम वैल्यू कम रहेगी, कम टाइम बचा है। तो यहाँ पे टाइम वैल्यू सपोज उसको टीवी बोलते हैं, टाइम वैल्यू एक्स है, तो इसकी time value may be three x होगी और इसकी मे बी सिक्स एक्स होगी। टाइम वैल्यू ज्यादा होगी। बेसिकली मैं कोई कैलकुलेशन नहीं बता रहा हूँ, टाइम वैल्यू ज्यादा होगी क्योंकि टाइम ज्यादा बचा है, पहली चीज। दूसरी चीज कि ये कितना दूरी पे है। अगर ये आप इक्कीस हजार पे है तो कॉल का एक्स वैल्यू है, पर अगर ये नजदीक आ गया तो ये प्रीमियम बढ़ेगा, और नजदीक आ गया तो और बढ़ेगा, अगर नीचे आ गया तो घटेगा। तो पहला तो कितना टाइम बाकी है, दूसरा तो ये डिस्टेंस कितना है फैक्टर, और तीसरा मार्केट में वोलेटिलिटी कितनी है। जैसे कि अभी कोई इलेक्शन है, बड़ा इलेक्शन है, लोकसभा का राज्यसभा का बड़ा इलेक्शन है, तो मार्केट में बहुत उथल पुथल हो जाती है बड़े इलेक्शन के टाइम पे। तो मार्केट की जो विक्स है ना, वो विक्स बहुत बढ़ जाती है, वोलेटिलिटी इंडेक्स बढ़ जाता है। वो टाइम पे सारे ऑप्शंस फूक जाते हैं, सारे ऑप्शन के वैल्यू बढ़ जाते हैं। तो इसका भी वैल्यू बढ़ेगा, इसका भी बढ़ेगा, इसका भी बढ़ेगा, सारे ऑप्शंस के वैल्यू बढ़ेंगे अगर मार्केट की विक्स ऊपर है। I will try to show you India VIX chart, India VIX investing. मैं आपको चार्ट दिखाने की कोशिश करता हूं इंडिया विक्स का, so that you might get some understanding. India VIX का मतलब वोलेटिलिटी फैक्टर और fear factor, you can say also fear factor. तो अगर आप देखोगे अच्छे से तो ये कोरोना है, कोरोना जनरली जो विक्स रहती है, यहाँ पे आप ध्यान दो, जनरली जो विक्स रहती है उसकी वैल्यू ये रेंज में रहती है, एक दस से पंद्रह। हाँ, कोरोना के दिन जब कोरोना अमेरिकन एक्सचेंज में जब एक ही दिन में हजार पंद्रह सौ पॉइंट प्लस माइनस हुआ मार्केट, वो टाइम पे विक्स कहाँ पे गई थी, हाईएस्ट क्या था, और ये कभी नहीं जाएगा शायद, unless there is a world war three और कुछ बॉम्ब बीम गिर रहे हैं। Eighty six point sixty three, eighty six point sixty three पे गया था विक्स, ठीक है ना, समझ रहे हो? विक्स वेंट टू 86.63 पे विक्स गया था कोरोना के दिन। उसके बाद अगर आप देखोगे थोड़ा सा ध्यान से, तो जब भी लोकसभा का इलेक्शन होता है, लोकसभा का इलेक्शन होता है ना, वो टाइम पे विक्स बढ़ जाती है। जैसे मई महीने में 2014 मई ना विक्स बढ़ जाएगी, उसके बाद में 2019 में वापस विक्स बढ़ जाएगी, अभी 2024 में वापस बढ़ जाएगी, ठीक है। और ये एक्चुअली यूपी इलेक्शन है, मेरे हिसाब से यूपी इलेक्शन है, if you remember last year, last year UP election का टाइम है। तो जब भी बड़ा कुछ होता है ना, बड़ी चीज होती है, तभी आपका विक्स बढ़ेगा, अदरवाइज वो नीचे आएगा। So this is a, this is a, uh, more of a fear factor in the market. तो जो वी-, जो वैल्यू है ऑप्शन की, वो इस चीज पे भी निर्भर रहेगी कि मार्केट में विक्स कितना है, कि वोलेटिलिटी कितनी है। तो मार्केट का वी फैक्टर, वी फैक्टर के ऊपर भी रहेगा। तो एक तो डिस्टेंस, यानी टाइम कितना बचा है, टाइम कितना बचा है, वोलेटिलिटी और डिस्टेंस कितना है, ये तीनों का कैलकुलेशन करके ऑप्शन की वैल्यू ऑटोमेटिकली फिक्स होती है और वो चेंज होते रहती है हर सेकंड, ठीक है। कि जैसे कि क्रिकेट के एग्जाम्पल में अगर आपको बीच में कभी बेट लगाना है कि अगले बॉल पे सिक्स जाएगा, तो जो बेटर है वो आपको पांच रुपए के बदले में पांच सौ रुपए का भाव देगा, फॉर एग्जाम्पल, कि अगले बॉल पे सिक्स जाएगा तो पांच के बदले में पांच सौ का रेट देगा। आपने, आपने थर्टी थर्टी ओवर पे, थर्टी फिफ्थ ओवर पे, फोर्टी ओवर पे बेट लगाया, मगर अगर ये दिन का यानी क्रिकेट मैच का आखिरी बॉल है, क्रिकेट मैच का आखिरी बॉल है, तो वहां पे तो बैट, बैट्समैन बॉल घुमाने वाला है ना, तो सिक्स जा सकता है। तो वो क्या बोलेगा, मैं तीन सौ के अगेंस्ट पांच सौ दूंगा, समझ रहे हो? तो प्रीमियम बढ़ गया ना, जो चीज वो पचास रुपए में दे रहा था वही आपको तीन सौ में दे रहा है, क्योंकि ये आखिरी बॉल है। तो मार्केट की, क्रिकेट मैच की वॉलेटिलिटी बढ़ गई है, टेंशन बढ़ गया है, तो उसके लिए भी रिस्क बढ़ गया, क्योंकि मटका जा सकता है।
तो वो प्राइस बढ़ा देगा अपने आप को सेव करने के लिए। तो वो बोलेगा तीन सौ, अभी तीन सौ दूंगा मैं। चालीसवें ओवर में अगर आप बोलते कि अभी ये अगले बॉल पे सिक्स लगेगा तो मैं आपको पचास रुपए अगेंस्ट पांच सौ रुपया देता था कि अगर लगा तो आपको मैं पांच सौ दूंगा, नहीं लगा तो आपका पचास गया। पर अभी आखिरी गेंद चालू है तो आपको तीन सौ रुपया लगाना पड़ेगा और आपको पांच सौ मिलेगा। सिक्स गया तो पांच सौ, फोर भी गया, पांच रन भी मिला, आपका तीन सौ रुपया गया। समझ रहे हो क्यों उसने प्राइस क्यों बढ़ाया? क्योंकि विक्स बढ़ गई। तो विक्स बढ़ गई क्योंकि मैच का आखिरी गेंद है तो कुछ भी हो सकता है, टेंशन है, तो वो अपने आप को सेव करने के लिए विक्स बढ़ा रहा है। तो जो प्रीमियम होता है ना, that is premium जो होता है that is insurance, एक Insurance होता है। तो जब भी मार्केट में फियर फैक्टर बढ़ेगा, Insurance बढ़ेगा। कोरोना के बाद जितनी भी Insurance कंपनी है, लगभग सारे लोगों का प्रीमियम्स बढ़ गए कोरोना के बाद, क्योंकि उनको बहुत कुछ लॉसेस भी सहने पड़े ना, तो उन्होंने अपने प्रीमियम बढ़ा दिए। उनको समझ में आ गया कि अभी ये कोरोना जैसी चीजें आती रहेगी और उनको परवड़ेगा नहीं, तो उन्होंने प्रीमियम्स बढ़ा दिए कोरोना के बाद। समझ में आ रहा है? कुछ डाउट है तो पूछ ले, पूछ लीजिए। आज ज्यादा नहीं करेंगे, आज इतना ही बात करेंगे। फिर अगले इस, इसमें हम थोड़ा सा गीक्स में जाएंगे, टाइम वैल्यू कैसे कैलकुलेट होता है, सारे गीक्स में जाएंगे और फिर ट्रेडिंग सिस्टम्स और फिर ऑप्शन सेलिंग पे भी जाएंगे, बहुत कुछ है। क्वेश्चन आंसर होगा मंडे को, हमारा क्वेश्चन आंसर होगा। और सेफ ट्रेडिंग कौन सा है एक्सपायरी में करना चाहिए सर? नेक्स्ट एक्सपायरी में, करंट एक्सपायरी में बहुत वोलेटिलिटी रहती है। सेफ ट्रेडिंग मुझे अगर आप पूछो तो जब तक आप इक्विटी में अच्छे से प्रॉफिटेबल नहीं हो, आपको ऑप्शन में बाइंग में करना ही नहीं है। पर अगर फिर भी करना है तो वो डिपेंड करेगा कि अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर रहे हो ना, बहुत शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्कैल्पिंग कर रहे हो तो आपको करंट एक्सपायरी में करना है। या आप थर्सडे को आफ्टरनून को जीरो टू हीरो वाला कुछ कर रहे हो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ, तो आपको करंट एक्सपायरी में करना है। हाँ, अगर आप कोई ऑप्शन की कोई ऑप्शन राइटिंग या option writing plus option buying ऐसी कोई सिस्टम ट्रेड कर रहे हो, जो बटरफ्लाई बोलते हैं, क्रेडिट स्प्रेड बोलते हैं, तो आप फिर अलग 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 मंथली एक्सपायरी, नेक्स्ट महीने की एक्सपायरी, अगले वीक की एक्सपायरी, ये सारे कुछ वैलिड है। मैं जैसे हमेशा बोलता हूं कि मार्केट में कोई सही या गलत नहीं है। आप क्या टाइप की ट्रेड सिस्टम ट्रेड कर रहे हो वो आप वो बताएगा आपको कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस यूज करना है, कौन सा एक्सपायरी यूज करना है, वो बताएगा। सही गलत कुछ नहीं है, वो it will depend on that system ना।
कि कौन सा एक्सपायरी उसके लिए अच्छा रहेगा। ऑप्शन चेन में sir out the money premium इतना ज्यादा क्यों होता है? आउट ऑफ द Money कहाँ ज्यादा होता है sir? Out of the money कहाँ ज्यादा होता है? आउट ऑफ द Money तो कम ही होता है ना, ज्यादा क्यों होगा प्रीमियम? टाइम बचा है उतना ही होगा, ज्यादा नहीं होता है प्रीमियम। किसने बोला ज्यादा होता है? अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आउट ऑफ द कॉल जो है देखो 640 पे है, तो आउट ऑफ द Money आप जाओगे तो प्रीमियम निग्लिजिबल हो जाएगा। कॉल का आउट ऑफ द Money जाओगे तो प्रीमियम निग्लिजिबल हो जाएगा, ज्यादा नहीं होता है, कम ही होता है। इन द Money ज्यादा होता है, you are right Shivam ji, in the money ज्यादा होता है। ये आउट ऑफ द Money जो व्हाइट में दिख रहा है ना आपको, व्हाइट में दिख रहा है वो आउट ऑफ द Money है, और येलो में दिख रहा है वो इन द Money है। थ्री डब्ल्यू कोई सिस्टम नहीं है आलोक जी, थ्री डब्ल्यू एक रूल है जो कोई भी सिस्टम में होना चाहिए। थ्री डब्ल्यू कोई सिस्टम नहीं है, थ्री डब्ल्यू एक रूल है कि आप कोई भी ट्रेडिंग सिस्टम ट्रेड करोगे कोई भी, तो उसमें एक डायरेक्शनल बायस होना चाहिए, कोई ना कोई लेवल होना चाहिए और कोई ना कोई प्राइस एक्शन होना चाहिए। अगर ये है तो फिर आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो एक सिंपल रूल है, वो कोई सिस्टम नहीं है। फिर वो सिस्टम, वो रूल आप इंट्राडे के सिस्टम उससे आप डेवलप कर सकते हो, प्राइस एक्शन में यूज करते हो, ऑप्शन बाइंग में, कहीं पे भी आप यूज करोगे। अरे नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, अ, Yasmin ji, thank you so much. Okay, अभी हम अलग-अलग बहुत सिस्टम सीखेंगे Alok ji, we will understand fading का सिस्टम सीखेंगे, टेन ई एम ए का सिस्टम सीखेंगे, काफी सिस्टम सीखेंगे। बट मेरी ये सोच है कि पहले हम, अ, एक इक्विटी का, एक ऑप्शन का, एक स्विंग का, एक एक सिस्टम, एक एक साइकिल करना चालू कर ले, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है ट्रेडिंग में ना, एक्चुअल में, एक्चुअल में ट्रेडिंग इज नथिंग बट हमें स्टॉप लॉस सहने को आना चाहिए, स्टॉप लॉस काटने को आना चाहिए। द ओनली डिफरेंस, मैं हमेशा बोलता हूं कि एक सक्सेसफुल ट्रेडर, एक सक्सेसफुल ट्रेडर और बाकी सब में एक ही डिफरेंस है कि वो लोग, जैसे आपने बोला भी मेरे हिसाब से करेक्टली व्हाट्सएप पे, कि स्टॉप लॉस कट करना आना चाहिए। जो स्टॉप लॉस कट कर पाता है वही प्रॉफिट को बढ़ा पाता है। तो यू आर राइट। सो इसके लिए हमें बस एक साइकिल करनी है, चाहे इक्विटी में कर रहे हो, ऑप्शन में कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, आपको 30 ट्रेड की साइकिल करनी है। फिर भले 30 के 30 ट्रेड जाके स्टॉप लॉस को हिट करे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बहुत बड़ी बात है, अगर उसके बाद भी आप साइकिल कंप्लीट करोगे तो आप तो फिर साधु पुरुष हो गए या वो लेवल पे पहुंच गए।
आपको तीस ट्रेड का साइकिल कंप्लीट करना है छोटे कैपिटल के साथ अच्छे से। दैट इज, एक बार आपने वो कर दिया तो फिर आप अलग ही लेवल पे पहुंच जाते हो। प्रीमियम कभी कभी इंट्रिंसिक वैल्यू से भी ज्यादा कम हो जाती है, that is true, that can happen, that can happen. Cycle can be done for equity swing options. नहीं नहीं नहीं, एक एक मैं तो बोलूंगा कि आपको पहले एक साइकिल चालू करनी है, ठीक है ना, not more than two cycles, पहली चीज not more than two cycles. एक साइकिल चालू करो, जैसे दस पंद्रह बीस ट्रेड हो जाएंगे, फिर सेकंड साइकिल, सेकंड टाइप का बिजनेस अगर आपको चालू करना है तो आप कर सकते हो। जैसे कि मैंने अभी सपोज इंट्राडे चालू किया है, स्विंग चालू किया, तो जैसे मेरे पंद्रह बीस ट्रेड हो जाएंगे या दस ट्रेड भी हो जाएंगे, दस बारह ट्रेड, और अगर मैं अच्छे से जर्नल कर रहा हूँ, अच्छे से फोटो स्टोर कर रहा हूँ, then I will give myself permission कि start with one lot in Bank Nifty, Nifty one lot, और गो फॉर इंट्राडे अगर मेरे पास एक टाइम, एक घंटे का टाइम है तो, और गो फॉर स्कैल्पिंग। तो मैक्सिमम दो चीज कर सकते हो, पर पहले एटलीस्ट पंद्रह या बीस ट्रेड एक इसमें कंप्लीट करना बहुत जरूरी है, because it is very easy, it is very easy to copy the success. आपने एक बार एक साइकिल कर दिया ना तो आपका जो कॉन्फिडेंस उस लेवल पे रहेगा ना, it's very easy for you to copy the success, copy the system. आप ऑलरेडी इतने रिस्क एवर्सिव हो गए, फोकस्ड हो गए, आप ट्रेडिंग प्लान बना रहे हो, चेकलिस्ट बना रहे हो, जर्नलिंग कर रहे हो, तो you are already at a different level. उसके बाद काफी इजी हो जाएगा आपके लिए। मोबाइल में जर्नल, जर्नल मोबाइल में जर्नल बनाने के लिए आप डायरी में लिखो ना सर, सिंपल डायरी में लिखो ना। साइकिल का मतलब तीस ट्रेड करना है यस्मिन जी, साइकिल का मतलब तीस ट्रेड करना है। साइकिल क्या होता है, I will show you, I will show, just give me one minute. This is our main purpose of doing trading business, ठीक है ना। हम इसके लिए ट्रेडिंग बिजनेस करते हैं, दूसरा कोई रीजन नहीं है ट्रेडिंग बिजनेस करने का। हम चाहते हैं कि एक इनकम सोर्स क्रिएट करें। तो पहले तो हमें समझना है कि ट्रेडिंग बिजनेस बाकी बिजनेसेस से अलग कैसे है। अभी थोड़ा सा साइकोलॉजी साइड जा रहा हूं मैं, पर ठीक है, टाइम है आज हमारे पास। तो ट्रेडिंग बिजनेस बाकी बिजनेस से अलग कैसे है, उसके पॉजिटिव पॉइंट्स क्या है, और वो जो पावरफुल पॉजिटिव पॉइंट्स है, जब भी आपके पास बड़ी पावर आ जाती है तो आपको ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है। जो मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर कोई सेकंड स्टैंडर्ड के बच्चे को प्रिंसिपल बना दिया स्कूल का तो क्या होगा ना, सिर्फ पावर से कुछ नहीं होगा, वो पर्सन को रिस्पॉन्सिबल भी होना चाहिए ना उतना, नहीं तो फिर पावर गलत इस्तेमाल होगा। तो इसीलिए डायरेक्टली ऑप्शन बाइंग में लोग जाने के बाद लॉस क्यों करते हैं, because they are not there, पहले ही गए ऑप्शन बाइंग में, तो वो हो जाता है। तो पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि ट्रेडिंग बिजनेस क्या है। अभी आप एक चीज समझो कि बाकी कोई भी बिजनेस आप चालू करोगे ट्रेडिंग छोड़ के, any other business versus trading business, ठीक है। एक तो आपको यहाँ पे बहुत सारा कैपिटल लगेगा, I mean you need like few lakhs of capital minimum, कुछ लाख का कैपिटल लगेगा, छोटे से छोटा शॉप चालू करना है, you need lot of government certificates आपको लेने पड़ेंगे, सीए को पकड़ना पड़ेगा and all that. You will need probably some employ, क्योंकि आप एक साइड बिजनेस चालू कर रहे हो, आप जॉब संभाल के कर रहे हो ना, तो employees, you will need employees, you will need some fix and variable expenses आपके इमीडिएट आ जाएंगे, जैसे लाइट बिल आ गया, गैस आ गया, कमर्शियल गैस आ गया, uh, उसके बाद uh, आपको जगह लेनी पड़ेगी and all this stuff starts coming. पहली चीज। दूसरी चीज uh, कि you started, suppose आपने एक ब्यूटिक चालू किया, कपड़े का दुकान चालू किया ना, या आपने आइसक्रीम पार्लर चालू किया, तो आप then you cannot change next day कि इसको स्टेशनरी का शॉप नहीं बना सकते या कपड़े का दुकान नहीं बना सकते। You have to work on this for some good amount of time, right. So वो एक फिक्स हो गया आपका। तो ये सारी चीजें आप रोज रोज चेंज नहीं कर सकते, आपको कुछ कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए एंड ऑल। बट ट्रेडिंग का बिजनेस एक, एक ऐसा बिजनेस है कि आप जो घर बैठे कर सकते हो। You can start with ten thousand और इवन टू लर्न, चेक करने के लिए पांच हजार भी चलेगा या दस हजार भी चलेगा। You can start with very small capital. I recommend generally start minimum with ten thousand, okay. And you can first check the concept कि आप जैसे अभी आइसक्रीम का दुकान जब तक आप uh, चलाओगे नहीं आपको समझेगा नहीं कि ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है। But here you can try a concept, आपको एक पर्टिकुलर कंसेप्ट को चेक करना है तो you can check this concept with ten thousand rupees for couple of cycles.
साइकिल्स का मतलब आप तीस ट्रेड का, थर्टी ट्रेड का साइकिल करके देख सकते हो कि मैं तीस बार ट्रेड करके देखूँगा ये कंसेप्ट को और आई विल चेक मैक्सिमम क्या होगा कि ये जो सिस्टम है, स्ट्रेटजी है, नहीं होगी मेरे लिए वर्क ना, ठीक है, it doesn't matter, but actually एक चीज हो जाए कि मैं सिस्टमेटिक बनूँगा या मैं सिस्टमेटिक बनूँगी, मैं जर्नल मेंटेन करूँगी, ट्रेडिंग प्लान चेकलिस्ट से प्रॉपरली बिजनेस की तरह देखना चालू करूँगी, मैं रिस्क को स्टॉप लॉस काटना सीखूँगी। बहुत बड़ी बात है, स्टॉप लॉस काटना सीखना बहुत बड़ी बात है। स्टॉप लॉस काटना सीखूँगी, प्रॉफिट में खड़ा होना सीखूँगी, माइंडसेट डायरी बताना बनाना सीखूँगी, खुद से बात करने लगूँगी। So everything will start changing inside me, that is the key. पहला चेंज तो आपके अंदर आएगा, बाद में आपके बैलेंस शीट में दिखेगा, पहले नहीं दिखेगा। तो this all things are starting here. तो आप ये बहुत छोटे कैपिटल के साथ कंसेप्ट चेंज कर सकते हो। अगर ये तीस ट्रेड के बाद नहीं चला तो you can go to another concept. अगर ये चला तो उसको आप बेहतर कर सकते हो, बहुत बढ़िया चला तो उसी को चला सकते हो। So you have lot of flexibility and lot of power when it comes to trading. आपके पास बहुत ज्यादा पावर है। तो जैसे मैंने बोला कि आपके पास जितना ज्यादा पावर रहेगा उतना ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा। अगर आप पावर है और रिस्पॉन्सिबल नहीं हो तो फिर बहुत प्रॉब्लम होने वाला है। यानी जिस बंदे को बाइक चलाने आती नहीं उसको 200 सीसी का बाइक दे दिया तो वो लोगों को उड़ा देगा ना। बट मार्केट में हम अकेले हैं तो चोट तो हमको ही आने वाली है, क्योंकि वी आर अलोन, हमको ही चोट आएगी, हम कहीं टकराएँगे तो दूसरा तो है ही नहीं कोई। So it's a singular business. तो इसके लिए आपको ये पहले समझना है कि ट्रेडिंग सिस्टम में बहुत ज्यादा पावर है। आपको ना ही कोई प्रोडक्ट चाहिए, ना ही कोई सर्विस चाहिए, ना ही कोई एम्प्लॉय चाहिए, खुद के ऊपर काम करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। So that is a very powerful thing. और कोई लिमिट भी नहीं है, आप खुद के राजा हो और आपका अनलिमिटेड पोटेंशियल है। तो काफी पॉजिटिव, पॉजिटिव पॉइंट्स है एंड पावर है। तो जितना ज्यादा पावर होगा उतना बढ़िया आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेना पड़ेगा। You have to be responsible equally. <clears throat> उसके बाद आपको आपके कैपिटल के हिसाब से, क्योंकि ऑप्शन बाइंग के लिए ज्यादा कैपिटल चाहिए इसके लिए बोल रहा हूँ, आपके स्टाइल के हिसाब से आपको क्या अच्छा लगता है ट्रेड करने को, आपको कितना टाइम है, that is also very important. दिन में एक दो घंटा है तो ही इंट्राडे कर सकते हो या ऑप्शन कर सकते हो ना, स्कैल्पिंग। अगर आपको टाइम ही नहीं है तो आपको स्विंग ही करना पड़ेगा ना। तो वो हिसाब से आपको पहले तो टाइप चूज करना पड़ेगा, उसके बाद मेथड चूज करनी पड़ेगी कि आप ब्रेकआउट ट्रेडर हो या रिवर्सल ट्रेडर हो या fakeout ट्रैप जैसे मैं कर रहा हूँ वो हो, या ब्रेड एंड बटर की कोई सिस्टम है आपके पास, वो आप जो मैं दूसरी एक सिस्टम है वो करते हैं, डायनेमिक लेवल से ट्रेड ले रहे हो या क्या कर रहे हो, यानी आपके पास कोई ना कोई एक मेथड होनी चाहिए जिसको आप टेस्ट करना चाहते हो। आपको लगता है कि ये कंसेप्ट में दम है, फेडिंग है, टेन ई एम ए का सिस्टम है, जो भी है, तो ये आप तीस बार ट्रेड करके देखना चाहते हो कि किस तरह से चल रहा है। क्या आपको ये करते हुए आप क्या सिस्टमेटिकली डेटा बना सकते हो, क्या आप सिस्टमेटिकली ट्रेड कर रहे हो, आपके मन में क्या विचार आ रहे हैं, क्या आप स्टॉप लॉस को काट रहे हो टाइम पे, भले सौ रुपया है पर क्या आप काट रहे हो, या आप जाने दो आज के लिए देख लेती हूँ करके आप, या देख लेता हूँ करके नीचे ले रहे हो, क्या आप टारगेट को टू टू वन पे काट रहे हो, या आप सोच रहे हो नहीं आज इतना अच्छा चल रहा है तो आज के दिन मैं फोर टू वन ले लूं। तो फोर टू वन लेने में कोई नुकसान यही है कि आप फिर रूल फॉलो नहीं कर रहे हो ना। तो आप अगर रूल फॉलो नहीं कर रहे हो तो फिर सिस्टम तो चल गई, पर आपके अंदर जो कमी है वो कहाँ से भर के निकालेंगे। तो हमें खुद के ऊपर काम करना है। तो हम यहाँ पे डेटा भी बना रहे हैं कि ये सिस्टम कैसे चल रही है और अपने आप पे ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो माइंडसेट का डेटा भी बन रहा है माइंडसेट डायरी में, और जर्नल भी बन रहा है। तो एक दो तीन साइकिल जैसे होगी तीस ट्रेड की, तो पहले तो होगा कि आप बहुत सिस्टमेटिक बन जाओगे, you are very professional, you are very systematic. दूसरा चीज कि आपको ये जो टेक्निक है, ये सिस्टम है, इसकी बारीकियां समझने आने लगेगी कि ये निफ्टी कैसे चलता है, तब ये सिस्टम चलती है, कौन से स्टॉक में चलती है, और कितना कितना बड़ा रिवॉर्ड मिल सकता है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना चाहिए। हर एक ट्रेड आपको सिखाएगा। तो आपको हर एक ट्रेड में either you have to earn और लर्न और बोथ। तो हर एक ट्रेड आपको कोई कुछ ना कुछ नया सिखाएगा, विनर भी सिखाएगा, लूजर भी सिखाएगा। तो वो सीख के दो तीन साइकिल के अंदर आपका जो नॉलेज है ना, एक्चुअल में आपके बैलेंस शीट में उतरने को चालू हो जाएगा, आपको प्रॉफिट दिखने लगेगा। और एक बार वो कॉन्फिडेंस आने लगेगा, then you can start to develop it into the income source. तो that is our whole journey of trading. तो इस तरह से हमारी जर्नी होती है ट्रेडिंग की। तो जितना सिस्टमेटिकली अप्रोच करेंगे उतना हम फास्ट पहुंचेंगे। तो ये this is the cycle. Cycle का मतलब आप तीस तीस ट्रेड का एक, जैसे कोई भी कंपनी काम करती है ना, तो वो क्वार्टरली डेटा देती है ना, क्वार्टरली सेल्स, मंथली सेल्स। तो हम भी हमारे बिजनेस का एक मंथली रिपोर्ट निकालते हैं कि इस महीने में ये सिस्टम ने कैसे परफॉर्म किया और मैंने कैसे परफॉर्म किया।
तो मैं खुद को बेहतर करने की कोशिश करता हूँ और सिस्टम को समझने की कोशिश करता हूँ, and that is how we will go on improving ourselves and go ahead and ahead. So ये पूरा हम साइकोलॉजी में बातें करेंगे इसके बारे में और डिटेल में। हमने ऑलरेडी किया थोड़ी बात, पर और भी करेंगे, जैसे रिव्यू की बात करना है, माइंडसेट डायरी की बात करना है, but this is how we will go ahead. Okay, तो अभी आप थोड़ा सा, अ, लर्निंग, लर्निंग कर रहे हो ऑप्शन के बारे में, we are just learning, but, uh, cycle का मतलब मुझे आपको समझाना था, बाकी कुछ नहीं। या थैंक यू भूपेंद्र जी। ठीक है, और कोई सवाल अगर आपको पूछना है, और एक साइकिल के बारे में एक लास्ट देता हूं आपको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। आपको माइंडसेट ट्यूनिंग कैसे करना है ना, तो आपको खुद को क्या बोलना है कि देख सिंपल है, आप अभी एक तीस ट्रेड का साइकिल करने चालू जा रहे, चालू करने जा रहे हो एक जनवरी से। Suppose I am just giving example ना, मैं एक, मैं एक नया ट्रेडर हूं और मैं मेंटोरशिप में तीस ट्रेड का साइकिल करने चालू, चालू, चालू करने जा रहा हूं। तो मैं क्या बोलूंगा कि मेरे पास एक कंसेप्ट है, I am having a concept, ठीक है। अभी ये कंसेप्ट मुझे चेक करना है मार्केट में, तो पहले मैं देखूंगा कि क्या इसमें डायरेक्शनल बायस है, थ्री डब्ल्यू रूल, कि जो भी कंसेप्ट है क्या इसमें डायरेक्शनल बायस है, क्या इसमें कोई लेवल इन्वॉल्व है और क्या इसमें कोई प्राइस एक्शन है, ये पहले मैं चेक करूंगा। ये अगर मेरा, मुझे लगा कि चलो इसमें एक कुछ ना कुछ लॉजिक है इसमें कि बाबा स्ट्रॉन्ग स्टॉक में ही सर बोल रहे हैं लॉन्ग जाओ, वीक स्टॉक में शॉर्ट जाओ, इसमें कोई ना कोई लेवल यूज कर रहे हैं, फिर कोई भी लेवल हो, डेली हो, वीकली हो, लास्ट फोर्टी फाइव लेवल है, और ब्रेकआउट या रिवर्सल देख के कर रहे हैं ना, ऐसे आग बंद करके तो ट्रेडिंग नहीं कर रहे, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ कंसेप्ट लॉजिक है इसके अंदर। तो ठीक है, चलो मैं ये अभी बैक टेस्ट करके देख सकता हूं अगर हो सके तो मैन्युअली चार्ट पे, तो मुझे ये ठीक लग रहा है। तो अभी ये कंसेप्ट मैं मार्केट में टेस्ट करना चाहता हूं या चाहती हूं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में मेरा इरादा है कि ये कंसेप्ट को यूज करके मैं इनकम सोर्स क्रिएट करना चाहता हूं खुद के लिए। तो अभी मैं चेक कैसे करूंगा या करूंगी, तो मैं एक छोटा सा कैपिटल यहाँ पे लगाऊंगी दस हजार रुपया, और मैं हंड्रेड रुपीज का रिस्क लूंगी या रिस्क लूंगा पर trade, and I am going to try this concept thirty times.
अभी मुझे पहली चीज ये समझनी जरूरी है कि अगर मेरे दिमाग में कुछ कंसेप्ट है ना, कि मेरे दिमाग में है कि मैं लोगों को tradingpsychology सिखाऊंगा, मेरे दिमाग में है कि मैं एक मेरे शहर में एक कंप्यूटर का शॉप निकालूंगा या एक हॉस्पिटल निकालूंगा, तो मुझे लाखों रुपए इन्वेस्ट करना पड़ता है। ट्रेडिंग बिजनेस का एडवांटेज है कि आप बहुत छोटे कैपिटल में वो कंसेप्ट चेक कर सकते हो, पांच हजार दस हजार में चेक कर सकते हो, राइट? Thank you sir. तो आपको ये खुद को बताना है कि मैं अभी इस वक्त सिर्फ टेस्टिंग फेज में हूं। तो this is very important, I am in a testing phase. हर एक वर्ड में जो लिखता हूं उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक है, ऐसे नहीं लिखा है वहां पे testing. No, I am in a testing cycle, I am in a testing cycle. तो मैं ये कंसेप्ट को चेक करके देख रहा हूं, अगर ये कंसेप्ट नहीं चला तो कोई सुनामी नहीं आने वाली, कोई सुनामी नहीं आने वाली, दस हजार का जीरो नहीं होने वाला और माइनस तो हो ही नहीं सकता, और दस हजार का एक लाख भी नहीं होने वाला। बट मुझे लाइफ टाइम के लिए एक बढ़िया ट्रेडर बनने के लिए मुझे वो सिखा रहा है। ओके, मैं म्यूट करता हूं अगर अनम्यूट है किसी का तो। ठीक है। तो ये जो साइकिल है मुझे सिस्टमेटिक बनने को सिखा रहा है, मेरी आंखें रेडी कर रहा है। सी, हम जो इंसान है ना, we are like a computer. हमारी जो अभी जब ट्रेडिंग कर रहा हूं मैं, तो मेरी जो आंखें है that is a scanner, वो स्कैन कर रही है। मेरा दिमाग जो है वो कंप्यूटर है, वो स्कैन को प्रोसेस कर रहा है, और मेरे जो हाथ है दे आर प्रिंटर, वो प्रिंट कर रहे हैं। सो व्हेन परफेक्ट कॉम्बिनेशन हो जाएगा तभी मैं ट्रेडिंग कर पाऊंगा। बट फियर नाम का वायरस मेरे अंदर आ जाता है। जब फियर नाम का वायरस आ जाता है तो फिर कोलैबोरेशन नहीं होता परफेक्ट, यानी मेरा, मुझे दिखता कुछ है, मैं करता कुछ हूं, मेरे दिमाग में कुछ और फियर आ जाता है। तो फियर इज अ वायरस, तो हमें खुद के अंदर एंटीवायरस डालना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें बहुत सिंपल चीज करनी है कि हमें बोलना है कि मैं ये कंसेप्ट तीस बार चेक करके देख रहा हूं या देख रही हूं, अगर वो नहीं चला, मैंने तीस बार के लिए एक कंसेप्ट चेक किया, ठीक है ना, सौ सौ रुपए का तीस बार रिस्क किया, अगर वो नहीं चला तो मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है। क्या बोल रहा हूं मैं? अगर नहीं चला तो घंटा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि तीस बार बावजूद इसके कि वो मुझे इनकम नहीं दे रहा है, फिर भी मैं कंप्लीट कर पाया cycle. That is a huge thing. मुझे बताओ दुनिया में कितने परसेंट लोग कर पाते? सी, जब आपको इनकम बोल रहा है ना, कोई बच्चा भी कर लेगा। जब पैसा मिल रहा है ना, कोई भी कर लेगा।
व्हेन टफ कंडीशंस आती है ना, वीवीएस लक्ष्मण का 281 इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसने फॉलो ऑन के बाद टफ कंडीशन में शेन वॉर्न को अगेंस्ट द स्पिन खेल के मारा स्पिनिंग विकेट पे, ठीक है ना। तो वो इनिंग अगले 100 साल लोग याद करेंगे, वीवीएस लक्ष्मण का कलकत्ता का इनिंग, या तेंदुलकर का कोई इनिंग, शारजा का इनिंग रहेगा, या विराट कोहली का कोई इनिंग रहेगा जो अभी अप्रैल में उन्होंने टी ट्वेंटी के अगेंस्ट लास्ट ओवर में मारा था मैच। तो वो सालों साल याद क्यों रहता है? क्योंकि वो टफ कंडीशन में किया है। पाटा विकेट पे तो कोई भी सेंचुरी मार लेता है ना। टफ कंडीशन की चीजें हमें सिखाती है, राइट। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर 30 ट्रेड के बाद ये कंसेप्ट नहीं चला तो मैं दूसरा कंसेप्ट ले लूंगा, बट अभी मैं रेडी हूं, that is more important, I am ready. अगर आपने आपके बॉडी को फिट कर दिया, आपने अपने आप को शेप में लाया, तो आपको कोई भी कपड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है कि नहीं? You will, you will, uh, wear anything, it will suit you once you are in a proper healthy, uh, posture, you can say. It just like that. आपको खुद पर काम करना है। अगर वो सिस्टम नहीं चली तो गई तेल लगाने, दूसरी सिस्टम ले लूंगा या उसको बेहतर करूंगा या दूसरी तीसरी चौथी सिस्टम ले लूंगा। 90% सिस्टम मार्केट में चलती है, don't worry about that, okay. But right now I am focused कि मैं खुद को पोस्चर में ला रहा हूं, साइकोलॉजिकली खुद को जोन में ला रहा हूं, खुद की साइकोलॉजी ठीक कर रहा हूं, मैं स्टॉप लॉस कट करने को सीख रहा हूं, विच इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। मैं लूजर्स को सहने को सीख रहा हूं, क्योंकि मैं हमेशा क्या बोलता हूं कि अच्छे ट्रेडर और बुरे ट्रेडर में, अच्छे ट्रेडर में और बाकी सब में एक ही फर्क होता है। दुनिया भर के ट्रेडर, 99% ट्रेडर और वो 3% ट्रेडर या 97% ट्रेडर में एक ही फर्क होता है कि जब लूजिंग स्ट्रीक आता है तब ये अपने आप काम करता रहता है, करता रहता है, करता रहता है, पर ये ट्रेडिंग सिस्टम छोड़ के भाग जाता है। That is only difference. Loss करके, बड़ी बड़ी गलतियां करके, ओवर ट्रेडिंग करके, रिवेंज करके फिर भाग जाता है। ये अपना काम करते रहता है। That is only difference between a good trader and 97% bad traders. तो आप भले हुए सिस्टम नहीं चली, कंसेप्ट नहीं चला 30 ट्रेड के बाद, पर आप बढ़िया ट्रेडर बन गए ना। That is very important. Okay, now what you have to say कि मैं एक सिस्टम ट्रेड करके देख रहा हूं या देख रही हूं और उसका डेटा बना रही हूं। अगर वो system in case for some reason नहीं चली तो मैं छोड़ दूंगा, दूसरी ले लूंगा, दूसरी सिस्टम ले लूंगा, दूसरा कंसेप्ट ले लूंगा। अगर चला तो बढ़िया है, उसको इंप्रूव करूंगा क्योंकि मेरे पास डेटा है।
और अगर बहुत बढ़िया चला तो उसी के साथ कंटिन्यू करूंगा थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट करके, और I will make a income source out of that. So पहले तो मैंने ये बोल दिया कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है वो चले नहीं चले, मुझे मेरा काम है कि इसको इंस्पेक्ट करना, उसको चेक करना। I am testing this concept. तो मेरा डिटैचमेंट हो गया एक तरह से, तो नाउ मुझे हर्ट होने की कोई सवाल नहीं है। उसके ऊपर जाके I am saying कि जब मैं तीस ट्रेड ले रहा हूं तो ये कंसेप्ट के हिसाब से अप्रोक्सीमेटली अगर मैं reward to risk two to one रख रहा हूं तो I need around twelve winners, twelve भी नहीं actually I need eleven winners, eleven winners to make it positive ना। इलेवन विनर्स में इक्कीस दूने बाईस, अकरा, अकरा दूने बाईस माइनस उन्नीस लूजर्स, तो मैं पॉजिटिव साइकिल हो जाएगी। तो मुझे बस अकरा विनर चाहिए। तो मैं कहूंगा कि मेरे अगले उन्नीस ट्रेड लूजर है, मैं पकड़ के चल रहा हूं कि मेरे अगले उन्नीस ट्रेड लूजर है और उसके बाद में मेरे ग्यारह विनर है, ये मैं एज्यूम कर रहा हूं। तो मैं जब साइकिल चालू कर रहा हूं या कर रही हूं, मैं एज्यूम कर रहा हूं कि मेरे पीछे अगले उन्नीस ट्रेड लूजर है और मेरे आज के दोनों ट्रेड लूजर है। अगले उन्नीस, मुझे अगर विनर लग गया, सपोज मुझे यहाँ पे विनर लग गया आज के दोनों, तो मैं इनको उठाऊंगा यहाँ पे और यहाँ पे रख दूंगा, अगले वापस मैं लूजर ही एज्यूम करूंगा, राइट। अगर विनर लग गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छा हुआ, बट मैं अगले लूजर ही वापस लूजर, वापस अगले ये इधर लूजर आ जाएगा मेरा दो, अगले उन्नीस वापस लूजर ही मैं काउंट करूंगा। सो इससे क्या होगा, मैं पहले ही एक्सेप्ट कर रहा हूं कि ये हो सकता है कि मेरे अगले उन्नीस लूजर लगे, ये हो सकता है कि आज के दोनों मेरे लूजर है। तो मेरा एज अ ट्रेडर सबसे बड़ा डर कौन सा है कि स्टॉप लॉस लगना। पर जब मैंने उसको ही गले लगा दिया पहले ही, मैंने पहले एक्सेप्ट कर दिया कि मैं जब सौ रुपए का रिस्क मार्केट में ले रहा हूं तो ये हो सकता है, सिस्टम तो अच्छी है, मोस्ट प्रोबेबली चलेगी, मोस्ट प्रोबेबली। मैं तो कंसेप्ट चेक कर रहा हूँ छोटे से अमाउंट से, नहीं चली तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, मोस्ट प्रोबेबली चलेगी। बट हो सकता है कि इसमें तीस ट्रेड के बाद पैसा बनेगा, बट हो सकता है कि अगले उन्नीस ट्रेड लूजर है, आज के दोनों लूजर है। ये मैंने पहले ही खुद को बोल दिया। जब पहले ही एक्सेप्टेंस आ गया अंदर तो फिर काहे का डर, फिर तो कोई मिस्टेक होने का संभावना है नहीं ना। और फिर भी हुआ तो ठीक है, लिख के रखो, उसको इंप्रूव करो।
तो जब हम लूजर काटना चालू करेंगे कि बाबा स्टॉप लॉस पे आया, पहले स्टॉप लॉस लगाया हुआ है तो कट गया कट गया कट गया, तो फिर we are now very systematic and we are accepting the expense, क्योंकि बिजनेसमैन को एक्सपेंस एक्सेप्ट करना पड़ेगा ना जब आपको इनकम करना है। देन ओनली आप विनर में रुक जाओगे, विनर बड़ा बड़ा विनर स्कोर करोगे। तो पहली साइकिल में हम क्या करेंगे, पहली साइकिल में हम सिंपल तीस ट्रेड करेंगे और रिवॉर्ड टू रिस्क रखेंगे टू टू वन। तो छह रुपए का रिस्क है तो बारह रुपए का रिवॉर्ड, सोलह रुपए का रिस्क है तो बत्तीस रुपए का रिवॉर्ड, जो भी है टू टू वन का रिवॉर्ड टू रिस्क रख के सिंपल तीस ट्रेड कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हमारा जर्नल, हमारा माइंडसेट डायरी हमको आगे लेके जाएगा और दो चार महीने के अंदर इनकम सोर्स भी बन जाएगा। So that is how you have to approach. मैंने थोड़ा सा साइकोलॉजी के साइड आपको थोड़ा सा टाइम था, इसके लिए आपको थोड़ा समझा है। आई होप इट हेल्प्स। कुछ बार रिपीटेशन भी होता है, I know that, but repetition helps. कुछ अगर आपको पूछना है तो पूछ लो। Anything you want to, या thank you so much. See, आप बाकी कोई बिजनेस में ऐसे नहीं ना कि बाबा आइसक्रीम का शॉप चालू किया, पंद्रह दिन के बाद चलो कपड़े का चालू करते हैं, फिर चलो दूसरा कोई, ऐसे नहीं कर सकते ना बाकी कोई बिजनेस में। तो यहाँ पे आपके पास एक पावर है ना कि तीस दिन के बाद, हाँ रिकॉर्डिंग तो आ जाएगा, तीस दिन के बाद यू कैन क्विट, बट बीच में चेंज करके क्या होगा, बीच में चेंज करके you will, you are wasting time ना, क्योंकि आपको पता ही नहीं है। क्योंकि आप क्या होता है, मेरे साथ क्या हुआ, मैं दूसरों की बात नहीं कर रहा हूँ, मेरे साथ कि मैं पहले ईएमए पे ट्रेडिंग करता था दो हज़ार नौ में, फिर मैं अरे यार लूजर लग रहे हैं, फिर आरएसआई पे गया, फिर एमएसीडी पे गया, फिर एलियट वेव सीखा, फिर नियो वेव सीखा, दुनिया भर का चीज सीखा। वापस एक आध साल के बाद ना मैं पहली सिस्टम पे आ जाता था, वापस वहीं पे आ जाता था, वापस रिंगा रिंगा रोजेस वहीं पे आके पहुँचता था हमेशा। So that is very frustrating. How to fear the, how to overcome. See fear जो है ना, वही उसी के बारे में बताया ना। फियर किस चीज का है? फियर कम्स, फियर दो चीजों से आता है। मैं हमेशा वही बोलता हूँ ना आपको, फियर क्यों आता है? फियर दो चीजों से आता है। एक है अनसर्टेनिटी, सबसे बड़ी चीज है अनसर्टेनिटी। और अनसर्टेनिटी कब आती है? When you are unprepared and unaware. जब आप अनप्रिपेयर्ड और अनअवेयर होते हो तो आपके मन में अनसर्टेनिटी आती है। अनसर्टेनिटी आपको फियर क्रिएट करती है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल, कल आपका एग्जाम है या कल आपका इंटरव्यू है, आपने एग्जाम का कोई प्रिपरेशन नहीं किया, पढ़ाई नहीं किया, इंटरव्यू का कोई प्रिपरेशन नहीं किया, तो आपके मन में, आप अनप्रिपेयर्ड हो तो आपके मन में अनसर्टेनिटी आएगी, कल क्या होगा, that is converted to fear. आपको कल का इंटरव्यू का, एग्जाम का फियर क्रिएट होगा। और अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया है ना, आप ये ट्रेडिंग सिस्टम कर रहे हो, आपको इसका डेटा ही नहीं पता कि ये ट्रेडिंग सिस्टम कैसे चलती है, क्या चलती है, क्यों चलती है, कब चलती है, कितना रिवॉर्ड दे सकती है, कुछ भी नहीं पता, आपने बैक टेस्टिंग भी नहीं किया, फॉरवर्ड टेस्टिंग भी नहीं किया, आप अवेयर नहीं हो, आप अवेयर नहीं हो, यू आर नॉट अवेयर। अगर आप अवेयर नहीं हो तो आप अनसर्टन हो, अनसर्टन हो तो फियर आएगा। तो fear comes from uncertainty, uncertainty comes from our behaviour, कि हम अनप्रिपेयर्ड है और अनअवेयर है। वो अगले लेक्चर में सर, अभी ऑप्शन गिग का लेक्चर होगा ना तब बताऊंगा, अभी थोड़ा ही बताऊं, ठीक है। तो जैसे कि आप आपके शहर में शेर होते हो ना, आप आपके शहर में शेर हो, आप अनसर्टन नहीं हो, अनअवेयर भी नहीं हो, तो आप शेर हो। मगर आप नए शहर में जब रात को घूम जाते हो, आपको अलग अलग लैंग्वेज है, आपको कोई दिख नहीं रहा है, अलग शहर में आप कोई अलग शहर में रेगिस्तान में फंस गए, तो आप अनअवेयर हो ना, you are unaware and uncertain, तो आपके मन में फियर आएगा, बिकॉज आपको यहाँ का कुछ पता नहीं है, you are unaware and unprepared. तो फियर आती है when you are unprepared and unaware. तो अनप्रिपेयर्डनेस खत्म कैसे करोगे? आप प्रिपेयर्ड बनोगे। प्रिपेयर्ड बनने के लिए आप क्या करोगे? ट्रेडिंग प्लान बनाओगे कि मुझे क्या करना है, और चेकलिस्ट बनाओगे कि मुझे कैसे करना है। और अवेयर होने के लिए क्या करोगे? अवेयर होने के लिए क्या करोगे? आप डेटा बनाओगे, आपका जर्नल बनाओगे और माइंडसेट डायरी बनाओगे। तो आप अभी आप अवेयर हो गए और अभी आप प्रिपेयर्ड भी हो गए, तो आपके मन में से अनसर्टेनिटी निकल जाएगी। जब आपके मन में से अनसर्टेनिटी निकल गई तो फियर निकल जाएगा। कॉन्फिडेंस कहाँ से आता है सर? कॉन्फिडेंस डेटा से आता है। कॉन्फिडेंस डेटा से आता है। लाइफ में आप कोई भी चीज के बारे में कॉन्फिडेंट हो कि मैं रात को ड्राइविंग कर सकता हूं, मैं टेबल टेनिस अच्छा खेल सकता हूं, मैं लोगों के सामने भाषण कर सकता हूं, मैं गाना गा सकता हूं, मैं नाच सकता हूं। कोई भी चीज आप याद करो जिसके बारे में आपको कॉन्फिडेंस है, कहां से आया वो कॉन्फिडेंस? कॉन्फिडेंस आया है पास्ट एक्सपीरियंस से, क्योंकि आपने ये पहले किया है, तो वो डेटा है आपके पास, वो डेटा है आपके पास।
ठीक है ना, सीखेंगे यस्मिन जी, डोंट वरी। तो डेटा है आपके पास, ठीक है ना। Experience and knowledge, what is knowledge? Knowledge is a process experience. Knowledge is nothing but a processed experience. Experience से गिना चुना चीज एज अ नॉलेज आपके पास स्टोर होता है ना। Experience is a raw data, उसमें से नॉलेज बनता है। प्राइस एक्शन तो डिटेल में सीखेंगे ना, ये आप, आप अभी पहले अभी ऑप्शन सीख रहे हो ना, तो ऑप्शन की सिस्टम सीखने के बाद हम लोग जाने वाले हैं फ्यूचर्स पे, फ्यूचर के बाद प्राइस एक्शन, उसके बाद करेंसी कमोडिटी। तो इस तरह से हमारी बैच कंप्लीट होगी ना, और आठ दस लेक्चर होंगे, ठीक है ना। तो चलो पहले अभी ऑप्शन की गिग्स के बारे में सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और कुछ पूछना है तो पूछो इस लेक्चर के बारे में, otherwise good bye for the day. इस लेक्चर के बारे में कुछ सीख, पूछना है तो पूछो, अदरवाइज वैसे भी हम मंडे को क्वेश्चन आंसर में मिलेंगे ही ना सर। जैसे स्टॉक मार्केट में हर एक एक्सपर्टीज का इंडिकेटर रहता है, एक्सपर्टाइज का इंडिकेटर क्या होता है? Price, price is only the thing. Price, price को फॉलो करो और कुछ फॉलो करने की जरूरत नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट प्राइस है और सपोर्ट रेजिस्टेंस है कि मार्केट में इंपॉर्टेंट जगह कौन सी है जहां पे बाइंग और सेलिंग इंटरेस्टेड है, that is more important. Indicator maximum lagging होते हैं। मार्केट के लिए भाव भगवान है, हमारे के लिए, हमारे लिए प्रोसेस। मार्केट के लिए प्राइस इज गॉड, हमारे लिए प्रोसेस, राइट। तो हम प्राइस यूज करेंगे और लेवल यूज करेंगे, price action and level. EMA हम लोग सिर्फ स्ट्रेंथ समझने के, ईएमए हम लोग एज अ इंडिकेटर यूज नहीं करते। लोग कैसे करते, ईएमए क्रॉस ओवर यूज करते, we don't use like that. हम ईएमए सिर्फ मार्केट का स्ट्रेंथ और वीकनेस समझने के लिए यूज करते हैं कि मार्केट वीक है या स्ट्रांग है। एंड इंडिकेटर में कोई बुराई नहीं है, indicator can be a additional, additional confirmation. Indicator को आप एडिशनल कंफर्मेशन के हिसाब से चाहिए तो यूज कर सकते हो, बट एक बार आपको प्राइस एक्शन अच्छे से समझने लगी तो आपको नहीं लगेगी। सपोर्ट रेजिस्टेंस सीखोगे ना सर, अभी ट्रेडिंग सिस्टम्स हमने एक तो मैंने आपको सिखाया ना, इंट्राडे का तो मैंने सिखाया, अ, रोहित जी, स्विंग का भी आपने सीखा, इंट्राडे का भी आपने सीखा। अभी मुझे लगता है एक वीक में तीन या चार बार मैंने दिखाया इंट्राडे और स्विंग का सिस्टम कि आपको बस लास्ट, लास्ट वीक का हाई नोट करना है स्विंग में, इंट्राडे में आपको कल का हाई कल का लो, इंट्राडे में कल का हाई कल का क्लोज इंपॉर्टेंट है, लास्ट फोर्टी फाइव मिनट का है। बाकी ऑप्शन के लिए जो हाई लो है वो तो मैं वैसे भी सिखाता ही रहता हूँ एक्चुअली, ट्रेड मैराथन में या सुबह भी डालते ही रहता हूँ, और फिर भी मैं सिखाऊंगा आप रा-, Rohit ji in due course.
ठीक है, anything else? Thank you Akshay ji, Alok ji, Amit.
सोमवारी सोमवारी सेशन आहे.
सोमवारी क्वेश्चन आन्सर असतं ना जनरली आपलं
मग तेच तेच पाहिजे आपलं.
संध्याकाळी क्वेश्चन आंसर जनरली रहता है ना शाम को, वो रहेगा ना।
आणि मंगळवार मंगळवारचा तुमचा व्ह्यू कळल्याशिवाय पुढं काय.
<laughs> वो कल डाल दूंगा मैं सर, कल मंडे को मार्केट बंद रहेगा ना।
हो. हाँ, मंडे को मार्केट बंद रहता.
ओके, यस। सो अंबेकर जी, अक्षय जी, आलोक जी, अ, अमोल जी, अमरेंद्र जी, अंजू जी, अनुष्का जी, अविनाश जी, दीक्षित जी, अ, गोले जी, अजय जी, हर्षल जी, इन्फिनिक्स, ओके, कमल कुमार जी बहुत दिन के बाद आए, कमलजीत जी, किरण जी, अ, कृष्णा जी, लालू जी, महेश जी, मुकेश जी, मुनीष जी, माने जी, नितिन जी, प्रियंका जी, राजेंद्र जी, रानी जी, दिनेश जी, रंजीत जी, रियलमी, ओके, रोहित जी, संतोष जी, संतोष जी, सौरभ जी, शिवम जी, सुधीर जी, सुनील जी, वंदना जी, अ, Yasmin ji, thank you so much,
Thanks sir, good night.
thank you and good night.
Good night sir.
चलो bye, thank you, good night, thanks, bye.
Sir next lecture कब होगा sir?
Next lecture अभी मंडे को क्वेश्चन आंसर होगा, फिर ट्यूसडे को लेक्चर होगा ना।
Okay sir, good night
ठीक है,
Good night.
sir, thank you.
Thank you, bye.